Hello students, today we will try to solve question of exercise 2.5. तो exercise 2.5 में हम reducing equation to simpler form, equation को reduce करके simpler simpler form में कन्वर्ट करना सीखेंगे। जैसा कि आप एग्जांपल में देख रहे हैं, अभी आपने जितना भी पढ़ा उसमें इस तरीके के इक्वेशन आपको नहीं मिले, है ना। तो इसको हमको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। देखिए सिंपल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट हो रहा है यहाँ पर, ये देखिए सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करके, सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करके और उसके बाद वेरिएबल की वैल्यू फाइंड की गई है यहाँ पर, देखें, है ना, x की वैल्यू ये निकाल दी गई है, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चन हमको एक्सरसाइज में दिए हुए हैं, तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए exercise 2.5, solve the following linear equation. तो ये आप लोगों को बहुत अच्छे से सॉल्व करते आना चाहिए, है ना, क्योंकि रैशनल एक्सप्रेशन दिए हुए, रैशनल नंबर्स दिए हुए हैं यहाँ सारे, ठीक है। लीनियर इक्वेशन को सॉल्व तो करना है, पर ये देखिए सारे रैशनल दिए हुए हैं, है ना, अपॉन में दिए हुए हैं, तो इनको सॉल्व करना हमें आना चाहिए, ठीक है। चलिए कोई एक क्वेश्चन मैं सॉल्व करती हूँ, कौन सा कर दूं, क्वेश्चन नंबर टू करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। तो I hope LCM निकालना आप सबको आता होगा, फिर भी मैं एक बार आपको यहाँ साइड में बता देती हूँ। देखिए डेनोमिनेटर में नंबर क्या दिए हुए हैं, अगर दो नंबर होते, सिर्फ दो रैशनल नंबर होते तो हम आसानी से क्या करते, डेनोमिनेटर का मल्टीप्लाई कर देते और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते, तो वो आसानी से हमको बन जाता। अब तीन दिए हुए हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एलसीएम फाइंड करेंगे। एलसीएम देखें कैसे निकालते हैं, क्या क्या दिया है, टू फोर एंड सिक्स, ठीक है। अब इनको हम डिवाइड करेंगे। ये तो प्राइम फैक्टराइजेशन तो सभी को आता होगा I think. देखिए टू से डिवाइड करें, टू वन टू, हमें तब तक करना है जब तक नीचे जो रिमाइंडर है वो वन नहीं आ जाता है, ठीक है। टू वन जा टू, ये देखें टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स। अब टू से फिर करें, ये अलग अलग नंबर है तो ये वन तो डिवाइड होगा नहीं, वैसे ही लिख देते हैं। टू वन जा टू, थ्री भी डिवाइड नहीं होगा, वैसे ही लिख दिया। अभी थ्री से करें, वन वैसा ही लिख दें और थ्री वन जा थ्री। अब देखिए यहाँ पर आ गया, तो हमारा एलसीएम क्या हुआ, यहाँ पर एलसीएम तीनों का मल्टीप्लाई करें, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एलसीएम मिल गया हमको। ये रफ वर्क था हमारा, है ना, रफ वर्क, ओके। तो एलसीएम हम लेंगे यहाँ पर, देखें एलसीएम कितना आ गया हमारा, ट्वेल्व। अब क्या करेंगे, ट्वेल्व को टू से डिवाइड करेंगे, तो टू की टेबल पढ़ें, टू की टेबल पढ़ेंगे हम कितने टाइम, सिक्स टाइम, तब ट्वेल्व आएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्स आया, सिक्स का मल्टीप्लाई एन के साथ कर दें तो क्या हो जाएगा, सिक्स एन, ओके।
अब ये माइनस का माइनस अगेन ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करें तो फोर की टेबल पढ़े, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री आया। अब थ्री का मल्टीप्लाई थ्री एन से कर दे तो थ्री थ्री जा नाइन एन हो जाएगा, ये हो गया। अगेन ट्वेल्व को सिक्स से डिवाइड करें तो सिक्स टू जा ट्वेल्व और टू आया, टू का मल्टीप्लीकेशन कर दिया फाइव के साथ तो टू फाइव जा ten n equal twenty one. Okay, अब देखें सिक्स एन, ये सिक्स एन और टेन एन दोनों क्या है, पॉजिटिव नंबर है, सेम नंबर जो है ऐड हो जाते हैं, ये आप लोगों को पता है, ठीक है। तो या हाँ ठीक है, टेन और सिक्स कितना हुआ, सिक्सटीन, और सिक्सटीन माइनस नाइन कितना होगा, sixteen minus nine seven, okay seven n. अब ये देखें ट्वेल्व यहाँ डिवाइड में है, यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, इनटू में हो जाएगा, हुआ, ठीक है। अब देखिए एन सेवन यहाँ इनटू में है, तो जब हम ट्रांसपोज करेंगे सेवन का, बाकी नंबर तो एज इट इज लिखेंगे, है ना। सेवन को जब हम ट्रांसपोज करेंगे तो देखें सेवन का किसमें आ गया आपका, डिवाइड में आ गया, है ना। यहाँ इनटू में था, यहाँ डिवाइड में आ गया। अब इसको करें डिवाइड, देखो सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, है ना। So n equal three into twelve और मल्टीप्लाई कर दे ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो वैल्यू कितनी आ गई हमारी, एन इक्वल थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ऐसे ही आपको question number one two three दिखाती हूं मैं, रुकिए। ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन, इसमें भी आप इन दोनों को यहाँ सॉल्व, ये तो आपको अलग अलग दिए हुए हैं, तो ये तो सॉल्व करना आता है इक्वल के इस साइड जो दिया है कि डेनोमिनेटर का मल्टीप्लाई किए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किए, ये बन गया। यहाँ पर भी वैसे ही बन जाएगा और उसके बाद आप या तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है या तो ट्रांसपोज करते तो बनता है, जो नंबर यहाँ डिवाइड में है वहां पर इनटू में कर देना, जो यहाँ पर डिवाइड में है वो यहाँ इनटू में कर देना, सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ऐसे ही ये दिया हुआ है, थर्ड नंबर दिया हुआ है आपको, ये देखिए ये फोर्थ नंबर दिया हुआ है, ये तो और इजी है। थ्री यहाँ डिवाइड में है, यहाँ ऊपर जाएगा इंटू में हो जाएगा, फाइव यहाँ डिवाइड में है, यहाँ जाएगा इंटू में हो जाएगा, उसके बाद आप इसको सॉल्व कर लें, ठीक है। तो ये फाइव सिक्स ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, ये आप लोग घर से करेंगे, घर में करेंगे, ठीक है। Tomorrow we will try to solve seven eight nine ten, okay. कल हम करेंगे ये वाले simplify and solve the following linear equation, okay.